Hello guys, welcome back to my channel Priyanka's Masala zone. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं इम्यूनिटी बूस्टर पाउडर की रेसिपी, जिसे आप डेली रात में सोने से पहले गर्म दूध में एक चम्मच ले लें तो आपको 100 से भी ज़्यादा फायदे ये देंगे, क्योंकि इसमें बहुत तरह की डिजीज से लड़ने की कैपेसिटी होती है और ये आपको किसी भी प्रकार का पेन हो, जोड़ों का दर्द हो, बाल का झड़ना हो, इन सभी को रोकता है। ये आपको स्किन को ग्लो करने में भी काफी हेल्पफुल होता है। और इन सारी चीजों को कैसे बनाएंगे, कैसे लेना है, ये सब हम आगे आपसे डिस्कस करेंगे। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं।
इम्यूनिटी बूस्टर पाउडर बनाने के लिए हम सबसे पहले मखाना लेंगे। मखाने में बहुत तरह के गुणकारी तत्व पाए जाते हैं। इसमें कोई फैट नहीं होता है, इसलिए ये डायबिटीज़ पेशेंट के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। इसमें भरपूर मात्रा में प्रोटीन होता है जो सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है। ये मोटापा को भी कम करने में मददगार साबित होता है। तो इसलिए आपको सबसे पहले मखाना लेना है और मखाने की क्वांटिटी ज़्यादा रखना है। मतलब जितना हम सामान लेंगे उसमें मखाने का जो क्वांटिटी होगा वो ज़्यादा रखेंगे। तो यहाँ मखाने को हम पाँच मिनट के लिए रोस्ट करेंगे। फ्लेम को आपको लो टू मीडियम रखना है और ये बहुत जल्दी अच्छे से रोस्ट हो जाता है। जब इसे हाथों से इस तरह से आप देखिएगा दबाकर तो ये क्रिस्प हो जाएगा, बहुत अच्छे से ये टूट जाता है। तो बस इसी स्टेज पे हम इन सारे मखाने को निकाल लेंगे। दूसरा इंग्रेडिएंट हमें बादाम लेना है। बादाम को आप आधा कटोरी यूज कर सकते हैं या फिर आप दो से तीन चम्मच यूज कर सकते हैं और इसे भी हमें तीन से चार मिनट के लिए रोस्ट कर देना है। बादाम में बहुत सारे ऐसे गुणकारी तत्व होते हैं जैसे कि ब्रेन को तेज करने में ये काफ़ी हेल्पफुल होता है। इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन ई भी पाया जाता है जो हमारे स्किन के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। तो इसे बच्चे बड़े सभी आराम से यूज कर सकते हैं। ये हार्ट पेशेंट के लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है। डायबिटीज़ पेशेंट के लिए भी ये मददगार साबित होता है। ये वेट को मैनेज करने में भी काफ़ी हेल्पफुल होता है, तो इसे सभी ले सकते हैं। और यहाँ देखिए, यहाँ बादाम भी अच्छे से रोस्ट हो गया है। तीसरा इंग्रेडिएंट हमें तिल लेना है। तिल को आप तीन से चार मिनट के लिए रोस्ट कीजिए। जैसे जैसे आप रोस्ट कीजिएगा ये चटकना स्टार्ट हो जाता है, इसलिए आपको एक कवर के साथ इसे रोस्ट करना होगा ताकि जब इसे आप रोस्ट करें तो वो बाहर ना निकल सके। तो रोस्ट कीजिएगा और जैसे जैसे आप रोस्ट कीजिएगा ये चटकना धीरे धीरे कम हो जाता है। जब अच्छे से ये रोस्ट हो जाता है तब आपको गैस को ऑफ कर देना है और इसे निकाल लेना है। तो यहाँ देखिए ये चटकना स्टार्ट हो गया है, तो आप इसे कवर कर लीजिए।
और जब चटकना बंद हो जाए तब समझिए कि आपका ये जो तिल है बहुत अच्छे से रोस्ट हो गया है। सर्दियों में तिल का काफ़ी यूज किया जाता है, इसके लड्डू बनते हैं, इसके बर्फी बनते हैं, तो ये काफ़ी फायदेमंद होता है। विटामिन ई भरपूर मात्रा में इसमें पाया जाता है जो हमारे दिमाग के लिए और स्किन के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। ये कोलेस्ट्रॉल को भी कंट्रोल में करता है, तो तिल काफ़ी फायदेमंद है, इसे आप यूज कर सकते हैं। फोर्थ नंबर पे आपको यूज करना है फ्लैक्स सीड। फ्लैक्स सीड भी काफ़ी हेल्पफुल होता है और ये भी सेम जैसे आपने तिल को रोस्ट किया है ये भी उसी तरह से रोस्ट करना है। जैसे जैसे आप रोस्ट कीजिएगा ये भी चटकना स्टार्ट हो जाएगा, तो इसको भी आपको कवर करते हुए ही रोस्ट करना है। और जैसे जैसे ये चटकना बंद हो जाएगा समझिए ये अच्छे से रोस्ट हो गया है। फ्लैक्स सीड में भरपूर मात्रा में फाइबर पाया जाता है। ये हार्ट पेशेंट के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल है। कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है और वेट लूज करने में भी काफ़ी हेल्पफुल है। ब्रेन को तेज करता है और ग्लोइंग स्किन के लिए भी ये काफ़ी हेल्पफुल होता है। इससे बाल भी झड़ना कम होते हैं और ये काफ़ी ज़्यादा इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है। तो ये हमारे काफ़ी फायदेमंद इंग्रेडिएंट्स हैं, तो इसका यूज आप जरूर कीजिएगा। और यहाँ देखिए, यहाँ हमने इस फ्लैक्स सीड को भी निकाल लिया है क्योंकि ये रोस्ट हो गया था। अब हम ये जो फिफ्थ नंबर का इंग्रेडिएंट है वो है काजू। काजू आप अपनी चॉइस से ले सकते हैं। तो यहाँ मैंने दो से तीन चम्मच काजू का यूज किया है। काजू में बहुत ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट होता है, तो जो जिनका वजन कम है उसके लिए काजू काफ़ी फ़ायदेमंद है क्योंकि इसमें कार्बोहाइड्रेट बहुत ज़्यादा होता है और इसमें फैट भी बहुत ज़्यादा होता है। तो जो थिन है, जो दुबले पतले हैं, उसके लिए काजू बेस्ट है। तो और लास्ट इंग्रेडिएंट है गोंद, क्योंकि गोंद सर्दियों में काफ़ी ज़्यादा यूज किया जाता है और इसे रोस्ट करने के लिए हम आधा चम्मच घी का यूज करेंगे। यहाँ हमने कोई तेल या ज़्यादा घी का यूज नहीं किया है, लेकिन गोंद को आप ऐसे रोस्ट नहीं कर सकते हैं, तो इसके लिए आपको घी या तेल का यूज करना ही पड़ता है। तो यहाँ मैंने आधा चम्मच घी डाला है और इस आधे चम्मच घी में हम इस गोंद को रोस्ट करेंगे। और जैसे जैसे आप गोंद को रोस्ट कीजिएगा इसका साइज देखिएगा डबल ट्रिपल हो जाता है और ये क्रिस्पी हो जाएगा। तो ये गोंद जो है काफ़ी फायदेमंद होता है क्योंकि ये हड्डियों को मजबूत करने में काफ़ी हेल्पफुल होता है। जोड़ों के दर्द को कम करने में भी ये काफ़ी हेल्पफुल होता है। गोंद काफ़ी गर्म होता है, इसलिए इसे प्रेगनेंसी के बाद भी लेडीज़ को दिया जाता है। इसका लड्डू बनाकर ज़्यादातर यूज किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें काफ़ी हेल्पफुल होती हैं। यहाँ देखिए हमारा ये जो गोंद है वो भी अच्छे से क्रिस्प हो गया है। तो इसे भी आप चाहे तो हाथों से इस तरह से जब आप दबा कर देखिएगा तो ये बिल्कुल क्रिस्प सा हो जाएगा, मतलब बिल्कुल बारीक सा हो जाएगा जब हाथों से इसे दबाइएगा तो। तो अब हम इन सारी चीज़ों को एक बर्तन में निकाल लेंगे और इसे हम ठंडा करेंगे।
जब हाथों से इसे दबाकर देखेंगे और ये बिल्कुल टूट जाएगा, तब समझिए कि ये रेडी हो गया है, मतलब क्रिस्प सा हो गया है। तो अभी हम इसे और एक मिनट के लिए रोस्ट करेंगे और सारी चीज़ों को हम अच्छे से ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद इसे ग्राइंडर जार में डालकर हमें बिल्कुल फाइन पाउडर बनाकर रेडी करना है। तो मेरा ये जो फाइन पाउडर है बिल्कुल रेडी हो चुका है और ये इतना बारीक है, इतना फाइन पाउडर बनकर रेडी हो गया है, इसे हमें छानने की भी ज़रूरत नहीं है। वैसे आप चाहें तो इसे छान कर यूज कर सकते हैं, लेकिन मेरा बिल्कुल फाइन पाउडर बनकर रेडी है, इसलिए मैं इसे ऐसे ही यूज करूंगी। तो ये काफ़ी हेल्पफुल है पाउडर फ्रेंड्स, और इसे आप डेली बच्चे को, बड़े को, सभी को दे सकते हैं, क्योंकि ये एक साल से आप 80 साल तक के बच्चे बड़े सभी को दे सकते हैं। और इसे कैसे देना है, इसे देना है आपको गर्म दूध में, और इसे आप जार में भरकर, एयर टाइट जार में भरकर एक महीने के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। इस पाउडर को यूज करने के लिए आपको एक ग्लास गुनगुना दूध लेना है, क्योंकि गुनगुने दूध में इस पाउडर को जब आप डालकर पीजिएगा तो काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होता है, काफ़ी ज़्यादा फायदा करेगा आपको। तो यदि आप छोटे बच्चे के लिए दूध बना रहे हैं तो आपको आधा चम्मच इस पाउडर का यूज करना है, और यदि आप बड़े बच्चे के लिए बना रहे हैं या बड़े लोग के लिए बना रहे हैं तो आपको इस चम्मच से एक चम्मच भर कर लेना है और इस चम्मच से इस पाउडर को इस दूध में डालना है और अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो इसमें शुगर का यूज कर सकते हैं या फिर आप इसमें मिश्री जो आती है उसका पाउडर का यूज कर सकते हैं। तो ये दूध काफ़ी गुणकारी है, काफ़ी फायदेमंद है। इसे आप एक महीना तक डेली लीजिए और एक महीने के अंदर आपको फायदे दिखने शुरू हो जाएंगे। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स कि आज की मेरी ये जो रेसिपी है आपको पसंद आई होगी, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल, अ, पाउडर है और हेल्पफुल रेसिपी है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फिर मिलेंगे, टेक केयर, बाय।